इंदोर की खजराना थाना पुलिस ने नशा करने वाले एक बदमाश को पकड़ने में सफलता हासिल की है। आरोपी खुद भी नशा बेचता है और आरोपी से पुलिस ने 10 ग्राम ब्राउन शुगर जबत की है जिसकी कीमत करीब 2 लाख रुपे बताई जा रही है। दरसल पुलिस को मुखवीर से सुचना मिली थी कि स्टार्ट शौराहे के पास स्थित खाली मदान में अंशुल बुंदेला निवासी सोलंकी नगर ब्राउन शुगर बेचने के फिराक में खड़ा है। सुचना पर पुलिस ने एक टीम बनाकर आरोपी की घेराबंदी की और उसे पकड़ कर थाने लाया गया। आरोपी अंशुल की तलासी ली तो उसके पास से 10 ग्राम ब्राउन शुगर बरामत की गई है। बिल्डिंग उसके आगे अंधरे में खड़े वे थे तो उस दोरान दो लोगों ने आकर उनकी गाड़ी को रोका आगे और उनके साथ चाकू अड़ाकर और यूटी की चेहन और अंगूठी को लूट लिया था। तो उस पर से हम लोगों ने हमारी टीम में पताराशी की है और गाड़ी का जो तूटावा नंबर था आगे का पूरा अधूरा नंबर था उसके अधर पर हुलिये के अधर पर हमारी टीम ने दो यूग को ग्रिफतार किया है जो कि नासीर और सुल्तान पूर्फ इमरान है और उनके पास से लूटी गई चैन और अंगुठी भी बरामाद होगा है